नमस्कार दोस्तों, सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल। आज मैं आप लोगों को ऐसी जानकारी देने आया हूं जो कि भारत के ऊपर भी असर डाल सकती है, भारत को भी नुकसान पहुंचा सकती है। अंतरिक्ष की होती हुई घटना जो विश्व में साथ ही साथ भारत में किस प्रकार का खतरनाक असर उत्पन्न हो सकता है, इसके बारे में सारी जानकारी मैं आप लोगों को देने वाला हूं, क्योंकि टीम्स तैयार कर ली गई हैं, चीज़ों को सुरक्षित रखने की व्यवस्था तैयार कर ली गई है। चारों ओर बड़ा हड़कंप मचा हुआ है कि कब किस जगह के ऊपर किस स्थान के ऊपर घटना घटित हो जाए, जिससे बचने की तैयारी भारत के अंदर भी और बाकी जगहों के ऊपर जो आसपास के क्षेत्र हैं उन लोगों के द्वारा भी तैयार कर ली जा रही है। तो डायरेक्टली ये चेतावनी जो हमारे साइंटिस्टों के द्वारा मिली है, सारी विस्तृत रूप से इस जानकारी को जानेंगे। क्या है ये जानकारी, किस प्रकार से भारत के ऊपर भी किस चीज़ का खतरा आ रहा है और क्या हकीकत में अब आगे आने वाले टाइम में ये चीज़ें और भी तेज़ी से बढ़ती चली जाएंगी जिसके कारण मनुष्य को नुकसान हो सकता है। तो आज इस रहस्य के ऊपर से गुत्थी को मैं ध्यानपूर्वक और विशेष इस रिसर्च के माध्यम से, जो रिसर्च के ऊपर बनाया गया ये वीडियो है, इसमें कोई एस्ट्रोलॉजिकल प्रिडिक्शन नहीं जोड़ी जा रही है, इसके माध्यम से पूरी की पूरी जानकारी आप लोगों को देने वाला हूं। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पे कीजिएगा, ताकि आने वाली महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों को हमारे चैनल के माध्यम से उपलब्ध होती रहे और आप भी इस चैनल का सब्सक्राइब करके एक हिस्सा बन जाए, ताकि और भी चीज़ों के बारे में जो हम एस्ट्रोलॉजिकल प्रिडिक्शन करते हैं वो संपूर्ण रूप से समय से पहले आपको एक सतर्कवाणी के माध्यम से मिलती रहे। तो स्टार्ट करते हैं बिना लेट किए हुए अपनी वीडियो को। नासा की एक रिपोर्ट जिसने चेतावनी दी है आज के लिए। नासा ने इसरो को चेतावनी दी है, नासा ने सभी लोगों को, सभी कंपनीज को जिनकी सैटेलाइट्स वायुमंडल के बाहर है उनको चेतावनी दी है, सभी टेलीकम्युनिकेशंस और इलेक्ट्रोग्रिड वाले पावर स्टेशंस को चेतावनी दी है। उन्होंने कहा है कि अभी तक का कैटेगरी एक्स 9.1 सबसे बड़ा सोल फ्लेयर हमारे पृथ्वी के साथ में टकराने वाला है और इसके टकराने से बहुत सारी जगहों के ऊपर असर पड़ सकता है। खास तौर के ऊपर इसके टकराने से हमारी सैटेलाइट्स के ऊपर सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ सकता है। इसके टकराने से हमारी टेलीकम्युनिकेशन रेडियो सिग्नल्स के ऊपर सबसे बड़ा प्रभाव पड़ सकता है। और जी हाँ, इस बार जो ये टकराने वाला क्षेत्र है इसके मध्य में भारत भी आ रहा है, क्योंकि पिछली बार जब यह घटना घटित हुई थी उस समय के ऊपर केवल ओशियंस के ऊपर प्रभाव पड़ा था, उस एरिया के रेडियो सिग्नल्स ठप हो गए थे। लेकिन अब ये जो छः महीने या तीन महीने के बाद में बार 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 रेगुलर हो रही है, तो इसका बड़ा असर हम लोगों को भारत के लेह लद्दाख वाले क्षेत्रों के अंदर भी देखने को मिल सकता है। और ये सोलर तूफान जो सबसे बड़ी तैयारी करा रहा है इतने सारे लोगों से, इतनी सारी टीम से, ये तैयारी इसलिए करी जा रही है क्योंकि इतना बड़ा इतना बड़ा एनर्जी सन से नहीं निकला। आप लोगों को पता है सूर्य हमारा ग्यारहवें साल की साइकिल के अंदर चल रहा है जो 2025 के अंदर पूरी होएगी, और इस साइकिल के पूरे होने से पहले भीष्मकारी सोलर फ्लेयर्स पृथ्वी के ऊपर रेगुलर टकराती रहेंगी। और कौन सी कितनी बड़ी और कितनी ज़्यादा खतरनाक हो सकती है, ये जब वहाँ पे निकलती है और पृथ्वी तक आती है तो उसके बाद ही पता लग पाता है। रेगुलर तौर के ऊपर नासा, इसरो और रशियन स्पेस एजेंसी, बहुत सारी स्पेस एजेंसीज ऐसी हैं जो इन पे नज़र बना के रखी हुई है। हमारा आदित्य एल वन तो डायरेक्टली इनके ऊपर नज़र बना रहा है, और जैसे ही ये पृथ्वी की साइड में बढ़ता है तो इसका नुकसान और इसके किस जगह पे टकराने की चेतावनी है वो पहले से पृथ्वी तक भेज दी जाती है। तो इस बार ये लेह लद्दाख के ऊपर बड़ी तेज़ी से टकरा सकता है। अगर मैं बात करता हूँ इंसानों की, तो इंसानों के ऊपर इसका डायरेक्टली कोई भी असर देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक चार्ज पार्टिकल डायरेक्टली केवल और केवल हमारे अणु परमाणु यंत्रों के ऊपर असर डालते हैं, जिसमें से बाहरी वायुमंडलीय क्षेत्र के अंदर होने वाली सैटेलाइट्स सबसे ज़्यादा असर उनके ऊपर पड़ेगा। फिर जब ये तूफान पृथ्वी के वायुमंडल से, बाहरी वायुमंडल से टकराएगा तो इसके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक चार्ज पार्टिकल औरार के रूप के अंदर जो हमारे को दिखाई देते हैं, हरा, पराबैंगनी, नीले रंग के आसमान को एरोरा जिनको बोलते हैं हम, उसके रूप के अंदर हम लोगों को देखने को मिलने वाले हैं। और लेह लद्दाख में ये ज़्यादातर देखने को मिलेंगे। मैग्नोट मैग्नेटियोस्फीयर्स के रूप में एक बहुत बड़ी गड़बड़ हो सकती है। जो मैग्नेटियोस्फीयर्स है इसके अंदर होने वाली गड़बड़ ये दिखा सकती है कि रेडियो ब्लैकआउट हो जाए, ये दिखा सकती है कि यांत्रिक प्रणाली को बड़ा नुकसान पहुंच जाए, ये दिखा सकती है कि आने वाले समय के अंदर टेलीकम्युनिकेशंस को भी हानि पहुंचती हुई नजर आए। तो इस बार का ये सोलर फ्लेयर जिसके लिए चेतावनी दी जा रही है, जिसके लिए तैयारी की जा रही है, ये हकीकत में पृथ्वी के लिए खतरनाक है। टकराने की बात तो आठ बजे के आसपास हो रही थी, लेकिन इसको जब ये निकलता है तो भारी अक्षांश के अंदर, भारी एरियो में जो हमारा अंतरिक्ष है उसमें इसकी स्पीड तेज और धीमी होती जाती है। तो एक्चुअल टाइम का अनुमान लगाना थोड़ा सा टिपिकल हो जाता है कि कितने बजे कितने समय के ऊपर टकराएगा, लेकिन ये बात कंफर्म हो जाती है कि यह पृथ्वी के साथ में टकराएगा जरूर। और अगर पृथ्वी के साथ में टकराएगा तो इस बार थोड़ा बहुत नुकसान पावर ग्रिड्स के ऊपर, थोड़ा बहुत नुकसान सैटेलाइट्स के ऊपर, थोड़ा बहुत नुकसान हमारी टेलीकम्युनिकेशंस के ऊपर पड़ सकता है।
क्योंकि इनके लिए जो टीमें तैयार हैं वो रेगुलरली अगर नुकसान होता है तो उसको फटाफट रिपेयर करने के लिए बुलाई गई हैं, ताकि किसी भी प्रकार की सेवा के अंदर कोई हानि ना पहुंचे, सेवा डायरेक्टली चलती रहे। जो सर्विसेज वो प्रोवाइड कर रहे हैं सर्विसेज प्रोवाइडर, उनके लिए किसी भी प्रकार की दिक्कतें महसूस ना हो। तो उम्मीद है आज ये दी गई जानकारी आप लोगों के लिए विशेषकर अच्छी होगी। ध्यान रखिए, मोबाइल्स वगैरह को जेब में मत रखिएगा, पॉकेट के अंदर मत रखिएगा, क्योंकि जब इतना बड़ा कैटेगरी एक्स का 9.1 का सोलर फ्लेयर आ रहा है तो हो सकता है यंत्र तो मोबाइल भी है हमारा, तो थोड़ा सा दूर रखिएगा, ज़्यादा बेटर रहेगा हम लोगों के लिए, हम लोगों की सुरक्षा के लिए, क्योंकि यंत्रों के ऊपर इनका प्रभाव पड़ेगा, मनुष्य के ऊपर इनका प्रभाव नहीं पड़ेगा। मनुष्य के लिए हमारी ओजोन लेयर काफ़ी है हमारे को बचाव प्रदान करने के लिए। लेकिन अब जैसे जैसे समय पास आ रहा है वैसे वैसे ये घटनाएं बड़ी और विस्तार और बहुत ही तीव्र होती जा रही हैं, जिसका नुकसान हो सकता है कभी ना कभी इस पृथ्वी के ऊपर भी आए और हमारे जैसे जो इतने भी लोग जीव जंतु रह रहे हैं उनके ऊपर भी किसी प्रकार का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक चार्ज का असर अगर पड़ेगा तो हम लोगों को स्किन रिलेटेड इन्फेक्शंस हो सकते हैं, स्किन रिलेटेड बीमारी हो सकती हैं। लेकिन ये जब होंगी जब वो किरणें हमारे पृथ्वी के अंतरिक्ष क्षेत्र के अंदर एंटर कर चुकी होंगी। तो जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पे कीजिएगा, ताकि आने वाली और भी ज़्यादा विस्तृत जानकारी आपको हमारे चैनल के माध्यम से प्राप्त होती रहे। तो फिर मिलेंगे कल, आज के लिए इतना ही। जय श्री कृष्णा, जय माता दी।